जी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, नमस्कार साथियों, हरिओम, इंद्रेश, अंकित, सौरभ, अभय, रौनक, पूनम, पुनीत, पंकज, दीपक, सत्येंद्र, मुकेश, अश्वनी, संजय, कपिल, किरण, मनोज, अंकित, धर्मेंद्र, सोनू, मोहित, संगम, पूजा, प्रीति, प्रियंका, आरती, रजनी, मुकेश, अमित, हरिओम, पुष्पेंद्र, प्रवीण, प्रदीप, सुनील, सुशील, अजय, विशाल, विपुल, संगम, सभी बच्चों को नमस्कार। जिनका मैं नाम नहीं ले पाया उनको भी विशेष रूप से नमस्कार। कैलाश, गौरव, रणवीर, रविंदर, अरविंद, राकेश जी, रितु, ऋषि, यशपाल, अरविंद, रिजवान, सब, सतपाल, सतप्रकाश, ओमपाल, आशीष, इंद्रेश, सभी बच्चों को नमस्कार। Good morning, very very good morning. आज की जो हमारी क्लास है प्यारे बच्चों, इसमें अपने आप एक तो जो भी आप लोगों के डाउट्स हैं पहले आप वो डाउट्स ले लेते हैं, तमाम जो भी हमने अब तक पढ़ा है, और फिर हम नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। ठीक है, तो जो भी डाउट्स हैं वो डाउट्स आप ले लिए। तब तक मैं थोड़ा सा प्यारे बच्चों चाय पी लेता हूँ। आज तक मैं क्लास में कभी चाय पिया नहीं है, लेकिन आप लोगों से परमिशन लेके जो डाउट्स है आप डाउट्स दे दीजिए, और डाउट्स के साथ साथ जी बताइए। चलो ठीक है, एक डाउट तो आया। आगे और किसी का भी कोई भी डाउट हो, किसी का कोई भी डाउट। साइकोलॉजी का बैच, हाँ ठीक है, साइकोलॉजी का बैच आएगा दिवाली से पहले या दिवाली के बाद, ठीक है, हाँ वो हंड्रेड परसेंट आएगा, कोई नहीं, दो दो बैच आएँगे, एक नहीं बैच आएँगे, बल्कि दो दो बैच आएँगे।
मनोज में कितने वर्ण हैं बताएँगे अभी। ठीक, चलो जी प्यारे बच्चों, आपको ये ध्यान रखना है, एक तो चार पाँच डाउट है उनको ले लेते हैं। एक शब्द है हमारा मनोज, यहाँ ये मैं आया प्यारे बच्चों, मैं के साथ है आया तो ये मैं बन गया। हालाँकि इस तरह के डाउट आपको पूछने नहीं चाहिए, अगर आप लोग पूछ रहे हो इस तरह के डाउट तो इसका मतलब है कि अभी वीक हो, काफी ज्यादा वीक हो। ठीक है, इसके बाद में ये आया आधा जय और ए, अब इसको नहीं तोड़ोगे आप अलग अलग, ठीक है, क्योंकि इसको हम जब एक काउंट कर ही रहे हैं प्यारे बच्चों तो इसको अलग नहीं करना है। तो यहाँ पे ये शब्द हो गया एक दो तीन चार पाँच और एक छह, दो दो चार और दो छह, छह वर्ण हो गए। क्लियर? एक डाउट तो किसी बच्चे का ये था। चलो अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या है, हवन। हाँ, हवन का पर्यायवाची क्या, यज्ञ है हवन का पर्यायवाची प्यारे बच्चों, ठीक है, यज्ञ बोलते हैं, ये रहा हवन बोलते हैं, आहुत भी बोलते हैं। अक्षोणी में संधि, गुण संधि है, ये थोड़ा आपने गलत लिख दिया, ये ऐसे शब्द लिखा जाता है प्यारे बच्चों, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है। अक्षोणी, ये दो शब्द है, ये बताए थे पिछली क्लास में आपको और प्रैक्टिस भी कराए थे, ठीक है, विराम चिन्ह कराने से पहले ये प्रैक्टिस भी कराए थे, यही कंडीशन दोनों में बताई गई। ये दोनों अपवाद है वृद्धि संधि के, क्योंकि यहाँ दो मात्राएँ हैं, दो मात्रा वाली वृद्धि होती है, लेकिन ये अपवाद है। अपवाद का मतलब होता है जिन पे कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होती, जो नियम से हटके होती है। तो ये क्या है अपने आप में गुण संधि। कर्त प्रत्यय की पहचान बता दीजिए। अब बताओ भाई, अब सारी चीज क्रिया में लगेंगे बेटे, इसका मतलब आपने पिछली क्लास सुनी नहीं, इस तरह के आप पूछोगे क्वेश्चन तो मजा नहीं आएगा बात में, ठीक है। कर्त प्रत्यय हमेशा कहाँ लगते हैं, क्रिया में लगते हैं, क्रिया के बाद या अंत में लगाए जाते हैं, क्रिया के बाद या अंत में लगाए जाते हैं। क्लियर? जैसे यहाँ पे शब्द आ गया पढ़, इसमें आई लगा दिया तो शब्द क्या हो गया, पढ़ाई। ऐसे ही दूसरा शब्द ले लिया हमने यहाँ लिख, इसमें आवट लगा दिया आवट तो शब्द क्या हो गया? लिखावट। अब ये सारे इस तरह के डाउट लेंगे ना तो आज के बाद डाउट लेना भी बंद कर देंगे। ठीक है, शब्द आ गया तैर, इसमें आँख पर तय लगाया तो ये शब्द क्या बन गया? तैराक। और जिसको ये समझ में नहीं आया है ना, इसका मतलब ये है कि उसने क्लास ली नहीं। क्लास ली होती, ठीक है, शब्द एक आया प्रिय, पी और इसमें हमने अक्कड़ पर तय लगा दिया तो शब्द क्या बन गया? पियक्कड़। देखो, अगर आपने क्लास ली है और आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आई, क्योंकि मैं ये करा चुका हूँ तो आप क्लास सुनो दो दो बार। क्लास क्या सुनो आप? दो बार। तो आपको ये ध्यान रखना है प्यारे बच्चों। लेकिन अगर आपने कंटिन्यू क्लास नहीं सुनी है तो फिर डाउट पूछने का आपको अधिकार नहीं है। क्योंकि अगर क्लास आपने लिए डाउट का मतलब ही नहीं है कोई, ठीक है? तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है, ये सारी की सारी क्या है? क्रिया। और ये सारे के सारे क्या है? प्रत्यय हैं। और ये क्या है? सारे के सारे करदंत शब्द हैं। कौन से शब्द है? करदंत शब्द है, जो क्रिया के अंत में लगने के बाद बनते हैं। जिनके अंत में कर्त प्रत्यय लगा है, उन्हें करदंत कहते हैं। क्लियर? चलो जी। अरे बहुत अच्छी बात है सचिन। तो और कोई डाउट? अब बताओ, ये इस तरह के क्वेश्चन बताए जाएँगे साक्षी, हैं? समर में कितने हैं? अरे प्रत्येक व्यंजन में एक स्वर होता है, और इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं थी कि वही आधा भी नहीं था। ठीक है तो हम आधे को काउंट करते नहीं है। चलो, आगे बढ़ते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस का जवाब नहीं देंगे समर में कितने। थोड़ा सा जो भी मैंने वर्णमाला में पढ़ाया था उसको एक बार समझो, क्योंकि मैंने तो डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट दिए थे। ठीक है? ओके। इसके अलावा कोई दूसरा? हाँ चमन में कोई संधि नहीं है। चमन में ज़रूरी नहीं है कि दुनिया के सारे शब्द में, बेटे जब तक अर्थ नहीं बनेगा, अब वहाँ ध्यान ये रखना है कि अयादि संधि कब होती है? उन तमाम शब्दों में जिनका कोई अर्थ नहीं होता है, उनके बीच में या तो यह होगा, जैसे शब्द आ गया प्यारे बच्चों, यहाँ चयन शब्द आ गया और एक शब्द आ गया पवन, तो यहाँ इसमें यह, इसमें वह, यहाँ पूरा व्यंजन है, तो इनमें तो हो सकती है टुकड़े करने पे, चमन का टुकड़े करने पे कोई अर्थ नहीं, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ स्वाभाविक बात है बीच में यह और वह भी नहीं है। तो अगर आप चमन की जगह चयन अगर पूछ रहे हैं, हो सकता है आपसे टाइपिंग गलत हुआ हो, तो इसमें प्यारे बच्चों चे प्लस अन होगा, ये इसका संधि विच्छेद होगा, और इसमें जो संधि है वो है अयादि संधि, लेकिन चमन में कोई संधि नहीं है। ऐसे मेरे नाम में कोई संधि नहीं है अरुण में, क्यों? क्योंकि मैं कहीं से भी तोड़ूँगा अर्थ नहीं होगा, लेकिन अगर मैं इसमें एक और शब्द मिला दूँ अपने नाम में तो इसमें हो जाएगा गुण संधि, क्योंकि शब्द के बीच में एक मात्रा आई है। ठीक है, हाँ विराम चिन्ह हो चुका है, ठीक है।
हाँ संख्या और आगमन होता है, संख्या आगमन, ठीक है? संख्या और आगमन, संख्या आगमन, ठीक है? दोनों में से आ आया तो या के साथ में जो आया है तो वो कहलाया संख्या आगमन। व्यंजन संधि के कुल पाँच भेद होते हैं और व्यंजन संधि के मूल भेद तीन होते हैं महेश, ठीक है? चलो, और कुछ? नहीं, विराम चिन्ह की कोई संख्या नहीं होती। विराम चिन्ह की कोई संख्या नहीं होती है। विद्वान मत बनो, नए क्वेश्चन है कुछ। और कोई डाउट हो तो बताइए, नया टॉपिक शुरू करते हैं। अब तक हमने क्या पढ़ा? वर्णमाला हमारी कंप्लीट हो चुकी है, संधि हो चुकी है, उपसर्ग प्रत्यय हो चुके हैं और विराम चिन्ह हो सकते, हो चुके हैं, ठीक है? नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और नया टॉपिक लेते हैं शब्द के भेद। नया टॉपिक शब्द के भेद। और शब्द के होते हैं चार भेद। ये नहीं पढ़ाए हैं ना अभी आपको। इनमें से एक भेद होता है उत्पत्ति, व्युत्पत्ति, उद्गम, उद्भव के आधार पर शब्द के भेद। और वो होते हैं पाँच। वो कितने भेद होंगे? पाँच भेद। कौन कौन से भेद होंगे? एक तो होता है तत्सम, दूसरा तद्भव, तीसरा देसी। इसी का ही एक और नाम होता है देशज्य, और फोर्थ होता है एक विदेशी, और इसी का ही एक और नाम होता है विदेशज्य, और पांचवा होता है संकर। तो ये अपने आप में पाँच भेद होते हैं उत्पत्ति के आधार पे, तत्सम, तद्भव, देसी, विदेशी और संकर।
तो आपको ये ध्यान रखना है, जिसको हम उत्पत्ति कह रहे हैं, वही प्यारे बच्चों व्युत्पत्ति, उद्गम और उद्भव भी कहलाते हैं। कुछ किताबों में उत्पत्ति दिया है, कुछ में व्युत्पत्ति, कुछ में उद्गम, कुछ में उद्भव, क्योंकि किताब पढ़े बिना आप मानते नहीं हो, इसीलिए आपको बता रहे हैं। चारों शब्द एक ही सेंस में प्रयोग होते हैं। जहाँ से पहले कोई कारण हो और उससे कोई नया शब्द निकले, वो तो कहलाता है उत्पत्ति। और जिसका कोई कारण ही ना हो, लेकिन फिर भी हम शब्द का प्रयोग कर रहे हो, उसका पता ही ना चले वो आया कहाँ, वो कहलाता है वही उत्पत्ति। जैसे सूरज और चाँद को किसी ने नहीं बनाया तो इसलिए सूरज और चाँद अपने से उत्पन्न हुए। इसलिए हम सूरज और चाँद के लिए, आत्मा परमात्मा के लिए व्युत्पत्ति शब्द का प्रयोग करेंगे। लेकिन गेहूँ का दाना ज़मीन में डाला, पौधा बन के बाहर निकला तो हम कहेंगे उसकी उत्पत्ति हुई। क्यों? क्योंकि उसका कारण था गेहूँ का दाना। ऐसे उद्गम जो एक स्थान से चलकर दूसरे स्थान पर गए, जैसे दूसरी भाषाओं के बहुत सारे शब्द वहाँ से चलकर हमारी हिंदी भाषा में हम प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे उद्भव जो एक स्थान से उत्पन्न होकर दूसरे स्थान पे गए तो वो क्या कहलाते हैं? उद्भव। कम्युनिकेशन के दौरान, आपस में बातचीत के दौरान हम प्यारे बच्चों इन पाँच प्रकार के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। उनमें से सेंटेंस में जब हम कोई शब्द प्रयोग करते हैं तो उनमें से कुछ शब्द तत्सम होते हैं तो कुछ तद्भव होते हैं, कुछ देसी तो कुछ विदेशी और कुछ कहलाते हैं संकर। संकर हम उन शब्दों को बोलते हैं जिनके वे दो अलग अलग भाषाओं के जो शब्द होते हैं, जैसे रेलगाड़ी। रेल अंग्रेज़ी का शब्द है, गाड़ी हिंदी का है। रेल यात्री। रेल अंग्रेज़ी का शब्द है, यात्री संस्कृत का शब्द है। ऐसे जाँच करता, जाँच हिंदी का शब्द है और कर्ता संस्कृत का। लेकिन आप इनको कैसे पहचानोगे कि कौन सा संस्कृत का है और कौन सा हिंदी का? उसके कुछ नियम हैं, उसकी कुछ शॉर्ट ट्रिक है। तो उन शॉर्ट ट्रिक का आप इंप्लीमेंट करके, प्रयोग करके उन कई लाख और करोड़ शब्दों को आप पहचान सकते हो, इसमें कौन सा तत्सम होगा और कौन सा होगा तद्भव। किताब में दिए गए सौ डेढ़ सौ शब्द कभी भी तत्सम और तद्भव नहीं होते। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना, क्योंकि एग्ज़ाम में जो पूछा जाता है वो किताब से बाहर की चीज़ है। जो किताबों में ज़्यादा से ज़्यादा ढाई सौ शब्द का चर्चा करेगा और वो आज के टाइम में पूछा नहीं जा रहा है। जैसे अग्नि का आग हो गया, किताब में दे देगा, सूरज का सूर्य हो गया, ठीक है, तो ये एक तत्सम है तो इनमें एक तद्भव है। अब कौन सा तत्सम होगा, कौन सा तद्भव, उसकी कुछ कंडीशन कुछ नहीं पता है। अब वो कैसे करोगे आप, क्योंकि ये अपने आप में करोड़ों शब्द है और करोड़ों शब्दों को पहचानने का हमारे पास कोई ना कोई ऑब्जर्वेशन होना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं आज। मेन टॉपिक है हमारा शब्द के भेद, और शब्द के मूल भेद होते हैं चार, और उनमें से पहला भेद होता है उत्पत्ति, व्युत्पत्ति, उद्गम और उद्भव के आधार पर। तो ये पहला भेद ऐसे चार भेद है। दूसरा भेद है रचना के आधार पर शब्द का भेद, वो होते हैं प्यारे बच्चों तीन, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। तीसरा भेद होता है विकार परिवर्तन के आधार पर शब्द के दो भेद, विकारी और अविकारी। विकारी के अंदर होता है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, और अविकारी के अंदर होते हैं अव्यय और निपात। चौथा शब्द का भेद होता है अर्थ के आधार पर शब्द के चार भेद, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, इसके बाद एकार्थी और अनेकार्थी। क्योंकि कई बच्चों के जो डाउट थे वो पर्यायवाची से रिलेटेड थे, विलोम शब्दों से रिलेटेड थे, अनेक अर्थी से भी रिलेटेड थे। इसीलिए मैंने जानबूझ के मैंने सोचा क्यों ना इस टॉपिक को ही करा देते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है शब्द के भेद, जो किसी भी पेपर में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस होते हैं वो इसी से होते हैं। अगर आपका मानते हैं किसी पेपर में चालीस क्वेश्चन आए हैं और उस चालीस क्वेश्चन में से अकेले इस टॉपिक से कम से कम बारह क्वेश्चंस होंगे। अकेले इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन होंगे? कम से कम बारह क्वेश्चन होंगे। और अपने आप में अठारह अलग अलग टॉपिक है कोर्स की, आपका जो सिलेबस है उसके ये अठारह अलग अलग टॉपिक है, यानी कि तत्सम एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे रूढ़ यौगिक योग रूढ़ को एक भी मान लेंगे ना, फिर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया क्रिया, विशेषण, अव्यय और निपात, ठीक है, वो सारे के सारे आप इसमें पढ़ेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं और यहाँ से आज पहचानते हैं तत्सम शब्दों के पहचानने के तरीके। तत्सम शब्दों को हम कैसे पहचान सकते हैं? पहले तत्सम और यहाँ पे पहले ले लेते हैं तद्भव के बारे में कि वास्तव में ये है क्या। ये दो शब्दों से मिलके बने हैं, एक शब्द इसमें तत् है, दूसरा इसमें समय। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने जो ऊपर लिखा है उनको दो अलग अलग टुकड़ों में तोड़ लिया। तत् को बोलते हैं उसके, सम को बोलते हैं समान। यहाँ पे उसके आया है संस्कृत के लिए, तो जो संस्कृत के समान है वो क्या कहलाया? तत्सम शब्द कहलाया। मैंने अपने पास से कुछ नहीं किया, जो शब्द था उसी को उस रूप में तोड़ा। ये दै अपने आप में किसमें बदल जाएगा प्यारे बच्चों? तय में बदल जाएगा। और ये क्या है यहाँ? भाव। इस तत् का अर्थ होता है उससे, भाव का अर्थ होता है उत्पन्न। भाव का अर्थ क्या होता है? उत्पन्न। तो यहाँ ये आया है संस्कृत के लिए, ठीक है, जो संस्कृत से, जो संस्कृत से उत्पन्न हुए हैं, जो संस्कृत से उत्पन्न हुए हैं वो क्या कहलाते हैं अपने आप में? तद्भव शब्द कहलाते हैं। संस्कृत के समान जैसे शब्द आ गया अग्नि, अग्नि से जो उत्पन्न हो गया वो कहलाया आग। क्लियर? ऐसे ही शब्द आ गया सूर्य, सूर्य से उत्पन्न हो गया सूरज। ऐसे ही शब्द आ गया कार्य, कार्य से उत्पन्न हो गया काज। ऐसे ही एक शब्द आ गया क्षेत्र, क्षेत्र से उत्पन्न हो गया खेत। ऐसे ही एक शब्द आ गया मयूर, मयूर से उत्पन्न हो गया मोर। ऐसे ही एक शब्द आ गया रात्रि, और रात्रि से उत्पन्न हो गया रात। तो ये जो पुराने शब्द थे ये क्या कहलाए प्यारे बच्चों अपने आप में? तत्सम। और इनसे निकलने वाले ये शब्द क्या कहलाए? तद्भव। अब इन दोनों चीजों से हमें एक चीज पता चली कि वास्तव में किसी भी तत्सम से जुड़ा हुआ जो तद्भव होता है, वो उससे मिलता जुलता होता है। कुछ मात्राएँ और वर्ण परिवर्तित होते हैं। जैसे अग्नि में भी है है, आग में भी है। अग्नि में भी गए है, इसमें भी गए है, इसमें आधा है, इसमें पूरा। तो कहीं भी किसी भी तत्सम का एकदम नया रूप तद्भव कभी नहीं बनता है। उससे मिलता जुलता बनता है। और जो भी दुनिया में तद्भव है, उसका कोई ना कोई तत्सम रूप अवश्य रहता है। तो दो चीज़ें हमें यहाँ सीखने को मिली प्यारे बच्चों। एक चीज़ तो हमें सीखने को ये मिली कि अग्नि से जुड़ा हुआ एकदम आग जो शब्द था, वो उसका नया रूप नहीं था। अगर मैं यहाँ प्रयोग कर लूँ फायर तो फायर कभी भी अग्नि का तद्भव नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि अग्नि में जितने वर्ण हैं, उसमें से कोई भी वर्ण फायर में नहीं है। और दूसरा आपको यह ध्यान रखना, जितने भी तद्भव होंगे, उसका कोई ना कोई समाज में पहले से तत्सम रूप था, तभी वो तद्भव उत्पन्न हुआ। तो यहाँ दो चीज़ें क्लियर हुई कि कोई भी दुनिया का तद्भव हो, उसका कोई ना कोई तत्सम था, तभी प्यारे बच्चों को क्या नहीं हुआ, उससे तद्भव शब्द आया। दूसरा वो उससे मिलता जुलता होगा। अब सूर्य में देखो, यहाँ पे भी से है, यहाँ पे भी है, यहाँ रहे, यहाँ पे भी रहे, ये यहाँ जय और ये यहाँ ये। तो ये बने कैसे? मैं अभी गाँव में गया था और गाँव में एक लेडीज़ थी और उनके यहाँ उसकी जो पोती थी, चार साल की एक बच्ची थी, उसका नाम था विदुषी। और मैंने वहाँ दो एक चीज़ देखी कि घर के जो जितने भी मेंबर हैं, उनमें से ज़्यादातर मेंबर उस लड़की को जो चार साल की एज की बच्ची थी, उसको सब विदुषी बोलते थे। लेकिन उसकी जो दादी थी, जिसकी एज लगभग अस्सी साल के आसपास की थी, उसको बोलती थी अदूसी। उसको क्या बोलती थी? अदूसी बोलती थी। तो वहाँ अब जो उसके साथ खेलने वाले बच्चे थे, उनमें से कुछ बच्चे उसको विदुषी कह के बुलाते थे और कुछ बच्चे अदूसी कह के बुलाते थे, क्योंकि उसकी दादी उसको अदूसी कहती थी। अब वहाँ वो विदुषी शब्द का जो मीनिंग था और अदूसी का जो मीनिंग था वो एक हुआ। जैसे यहाँ अग्नि का जो मीनिंग है, आग का भी वही मीनिंग है। तो इसलिए जो पुराना शब्द था वो तत्सम कहलाया और उससे निकलने वाला नया शब्द तद्भव कहलाया। और ये उस लेडीज़ ने बनाया जो कभी स्कूल नहीं गई, जो बिल्कुल अनपढ़। तो तत्सम से तद्भव बनाने के लिए कोई लैब की आवश्यकता नहीं है, किसी साइंटिस्ट या भाषा वैज्ञानिक या व्याकरण शास्त्र की आवश्यकता नहीं है। इनके जो बिगड़े हुए रूप है बोलचाल की भाषा में, क्षेत्रीयता के कारण, मात्रा के आधार पर, वर्णों की प्रकृति की भिन्नता के कारण जो तत्सम का जो रूप बिगड़ा है वही तद्भव के रूप में बना और उसी को हम हिंदी में प्रयोग कर रहे हैं। तो पुराने वाले जो रूप है जो पहले से मौजूद थे, वो तो कहलाए तत्सम, और उनसे निकलने वाले और सेम अर्थ देने वाले जो नया रूप आया वो कहलाए तद्भव। तो ये यहाँ विदुषी तत्सम हो गया और अदूषी इसका तद्भव हो गया, क्योंकि विदुषी कहते हैं उसे जिसमें कोई दोष ना हो। दूसरी मतलब दोष, वि मतलब शुद्ध, यानी कि जो दोषों से बिल्कुल शुद्ध हो, अर्थात जिसमें कोई दोष ना हो। और अदूषी मतलब क्या? दोष मतलब दोष, और ए आगे लगा दे तो क्या हो, जिसमें दोष ना हो। दोनों का मीनिंग एक हुआ, दोनों का अर्थ एक हुआ, दोनों की सेंस एक हुई। पुराने वाला शब्द तत्सम और उससे निकलने वाला नया शब्द तद्भव कहलाया। ये अभी पेटेंट नहीं हुआ है, ठीक है। इसीलिए तत्सम से तद्भव जब भी बनते हैं वो प्यारे बच्चों अचानक बनते हैं, बिना सोचे विचारे बनते हैं, इसमें कोई ज्यादा लॉजिक नहीं लगाना होता है। अब ये जो पुराने वाला जो पहले से प्रयुक्त हो रहा था ये तत्सम कहलाया और वो कहलाया तद्भव, एक पॉइंट। तो मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा था कि यहाँ तत् जो है ये अपने आप में संस्कृत का सर्वनाम है। आपने ये चीजें पढ़ी है। ये स का जो अर्थ होता है वो वह होता है, तुम का अर्थ तुम होता है, अहम का अर्थ मैं होता है। <clears throat> ये सब पढ़े हैं आपने। ऐसे तत् का अर्थ उसके या उससे होता है। मैं अपने पास से कुछ कर ही नहीं रहा हूं, जो चीज है उसी को आपको दिखा रहा हूं। तो यहां ये संस्कृत के प्रोनाउन है अर्थात सर्वनाम है, और ये हिंदी के प्रोनाउन अर्थात सर्वनाम है। तो यहां इस वाले तत् का अर्थ क्या हुआ? उसके। और ये उसके क्या है? ये तत् क्या है? सर्वनाम। और किसी भी सर्वनाम का आपको ये ध्यान रखना है, प्रयोग किसी न किसी संज्ञा के स्थान पे होता है, और वो संज्ञा क्या है यहाँ? संस्कृत। सम का अर्थ क्या हुआ? समान। तो जो संस्कृत के समान है वे सारे के सारे कहलाए तत्सम, जैसे अग्नि, सूर्य, कार्य, क्षेत्र, मयूर, रात्रि, ये सारे संस्कृत के हैं। क्लियर? दूसरा क्या है यहाँ? ये तीसरा था, प्रत्येक वर्ग का तीसरा अपने वर्ग के पहले में बदल जाएगा, बदल गया, क्योंकि उससे कोई अर्थ ही नहीं बनेगा। क्योंकि यहाँ अगर हम इसको इस रूप में करेंगे तद और भाव, तो इस वाले तद का कोई अर्थ है ही नहीं यहाँ, अगर हम रखते हैं तो तद का कोई अर्थ ही नहीं है। तो वहां तीसरा अपने वर्ग के पहले में बन गया, और तत् के अर्थ आप दो पढ़ चुके हो, एक उसका और एक उसकी। तो यहाँ तत् का अर्थ हो गया उससे, भाव का अर्थ होता है उत्पन्न। और ये तत् और उसके जो आया है ये किसके लिए आया है? संस्कृत के लिए, क्योंकि ये प्रोनाउन है, सर्वनाम है, और किसी भी सर्वनाम का प्रयोग किसी न किसी संज्ञा के स्थान पे होता है, और वो संज्ञा यहाँ संस्कृत है। जो संस्कृत से उत्पन्न हुए वो क्या कहलाए? तद्भव। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ ये कह सकते हैं कि संस्कृत के सारे के सारे शब्द क्या कहलाते हैं? तत्सम कहलाते हैं। और संस्कृत से उत्पन्न होने वाले सारे के सारे शब्द क्या कहलाते हैं? तद्भव कहलाते हैं। ये यहाँ सारे तद्भव कहलाएँगे और ये तत्सम। अब किसी ने प्यारे बच्चों वही कंडीशन हुई जो अदूषी और विदुषी में हुई, किसी से अग्नि नहीं बोला गया, वो अग्नि को आग बोल बैठा, और जब अग्नि को आग बोल बैठा तो ये पुराने वाला था, वो संस्कृत का तत्सम कहलाया और उससे निकलने वाला नया शब्द तद्भव कहलाया। या उसने क्या किया लिखते समय? प्यारे बच्चों, यहाँ पर इसको गायब कर दिया। ये इसको मात्रा को इसको गायब कर दिया। अब यहाँ बच क्या गया? यहाँ पे ये आधा गया ही बच गया। अब उसने उनको गायब करके एक मात्रा दे दी, अग्नि से क्या बना लिया? आग। ऐसे ही जो ये सूर्य था ना, मात्रा कहाँ ले जानी थी? ऊपर ले जानी थी। तो ऊपर ना ले जाके वो यहाँ ले आया मात्रा नीचे, ये वाली यहाँ ले आया नीचे। तो बाकी सेम रखा, ये ऊपर से नीचे ले आया रह को, और ये जो ऐसे जाना था उसको कर दिया नीचे, सूर्य से ये बन गया। कार्य से काम अपने आप में तत्सम है, काज उसका तद्भव है। तो यहाँ रे को कर दिया गायब, ये जो ये में ऊपर लेके जाना था इसको ले आया नीचे तो ये क्या बन गया? इसको समझ लिया खे खरगोश, और ये तय बना दिया, पूरा रे को कर दिया गायब तो क्षेत्र से क्या बन गया? खेत। ऐसे मयूर के बड़े ऊ को बना दिया औ, और ये मैं और रे रखे सेम, ऐसे यहाँ शब्द क्या बन गया? मयूर से मोर। रात्रि में प्यारे बच्चों को ज़्यादा ही दिक्कत हुई तो उसने तय को बना दिया पूरा और बाकी सारी चीज़ों को दिया हटा तो रात्रि से बन गया रात। तो इसका मतलब ये हुआ कि तद्भव हमेशा तत्सम से मिलता जुलता ही रहेगा, एकदम नया शब्द नहीं बनेगा। और दूसरा ये रहा कि एकदम सरल रूप बनेगा, आसान रूप बनेगा, क्योंकि तत्सम में बोलने में, उच्चारण करने में, लिखने में जो डिफिकल्टी होती है, उस डिफिकल्टी को तद्भव में खत्म कर दिया जाता है। विदुषी में यहाँ अदूषी शब्द सरल हुआ, ऐसे यहाँ रात्रि का सरल रूप रात हुआ, मयूर का मोहर हुआ, क्षेत्र का खेत हुआ। तो तद्भव शब्द के साथ तीन कंडीशन जुड़ गई कि ये तत्सम से मिलते जुलते होंगे, ठीक है, तो ऊपर से तत्सम से ही एकदम ये निकलते हैं, कुछ मात्राओं वर्ण का परिवर्तन होता है, और दूसरा बेहद सरल, सुगम और आसान शब्द होंगे, क्योंकि तत्सम संस्कृत के शब्द थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, उच्चारण करने में भी और उन्हें लिखने में भी कुछ दिक्कत हो सकती है। अब हम पढ़ेंगे तत्सम शब्दों की पहचान, कैसे पहचानेंगे? तत्सम शब्दों के पहचानने की ट्रिक, और ये ट्रिक कहाँ कितने पे अप्लाई होगी? 99.2 परसेंट शब्दों पर, ठीक है। इसी से आप भर्ती हो जाओगे, बाकी 100 परसेंट बताएँगे तो वहाँ बन जाओगे आप विद्वान। वहाँ क्या बनोगे आप? विद्वान बनोगे।
आधे व्यंजन वाले शब्द। जो आधे व्यंजन वाले शब्द होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तत्सम। अब जैसे आधे व्यंजन का मतलब यहाँ क्या हुआ? जो स्वर रहित हैं अर्थात शुद्ध व्यंजन जिसको हम कहते हैं। जैसे यहाँ शब्द आ गया ग्रह, या ये वाला ग्रह आ गया, या यहाँ नक्षत्र शब्द आ गया, क्लियर? या यहाँ नृत्य शब्द आ गया, या अग्नि शब्द आया, उसमें भी आधा है, और भी बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। कर्ण शब्द आया, ठीक, या अत्यधिक शब्द आया। अब कैसे पहचानेंगे कि ये तत्सम है तद्भव? जो ऊपर कंडीशन लिखी है उसके आधार पे इन सब में आधा आधे व्यंजन का प्रयोग हुआ है। दूसरा है संयुक्त व्यंजन वाले शब्द। संयुक्त व्यंजन वाले शब्द जो होते हैं वो भी क्या कहलाते हैं? तत्सम। और संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं? एक तो ये, दूसरा जो संयुक्त व्यंजन आपने पढ़ा है ये पढ़ा है, इसके बाद ये पढ़ा है, फिर ये है, और एक आपने ये भी पढ़ा है। अभी एक बच्चा कह रहा है सर मुझे ना व्यंजन में कंफ्यूजन पैदा है, ठीक है, तो वो कंफ्यूजन बना रहने दो, क्योंकि वो ना आपको 2024 में भर्ती कराएगा, ठीक है। अगर व्यंजन में, अब मैं नाम भूल गया उस बच्चे का क्या है, सर जी मैं व्यंजन के भेदों में ना कंफ्यूज हो गया हूं, मतलब इस तरह से लिखेंगे जैसे उसकी दुनिया लुट गई हो, कुछ बचा ही ना हो उसके पास, ठीक है। जब अभी भी बताए थे थोड़ी देर पहले, व्यंजन के भेद बेटे मूल तीन होते हैं और कुल भेद पांच होते हैं, और वो तीन कौन कौन से होते हैं और पांच कौन कौन से होते हैं उस पे ना एक नहीं कम से कम आठ बार चर्चा हुई थी जब हमने वो वर्णमाला वाला टॉपिक पढ़ाया था और व्यंजन के भेद पढ़ाए थे, कम से कम आठ बार, तीन अलग अलग लेक्चर में आठ बार हमने वो चर्चा की कि अगर ऑप्शन में पांच आएगा तो राइट आंसर पांच है, और जब ऑप्शन में पांच नहीं होगा तब राइट आंसर तीन है, ठीक है। वो पांच कब होंगे, चार कब होंगे, तीन कब होंगे, वे कौन कौन से हैं, सारी चीज बताई।
और उसके बाद भी अगर डिफिकल्टी है, और उसके बाद भी कंफ्यूजन है तो उसको बना रहने दो, ठीक है? क्योंकि वो ये चाहता है कि आप वास्तव में कुछ बड़ी नौकरी में भर्ती होना चाहते हो। आप अभी 2020-21 में भर्ती नहीं होना है आपको, आप 24 में भर्ती होंगे, क्योंकि ज़्यादा डाउट क्रिएट होंगे ना समझाने के, आठ बार समझाने के बाद भी, तो इसका मतलब आप छोटी नौकरी के आदमी नहीं हो, बहुत बड़े आदमी बनोगे आप, ठीक है? अब जिसको मनोज में वर्णमाल, वर्ण काउंटिंग करने में दिक्कत हो तो वो अपनी तैयारी रखे 2023 और 24 के लिए, बुरा मत मानना देखो, ठीक है? मैं कड़वा बोलता हूं और वो भी इसलिए ताकि आप भर्ती हो जाओ, ठीक है? मुझे आपको नाराज करने में कोई वो थोड़ा ही है, मैं जितना ज्यादा मक्खन लगाऊंगा, जितने ज्यादा प्यारे बच्चों आपको हंसाऊंगा, सिलेबस कम पढ़ाऊंगा, कहानी ज्यादा सुनाऊंगा, आपको उतना ही ज्यादा मजा आएगा। लेकिन मजा आने से कैरियर बिल का रिजल्ट नहीं आएगा, ठीक है? वो मजा आएगा आपको, मजा मुझे आएगा नहीं, क्योंकि मुझे पता है मजा, असली मजा कहाँ होता है, किस चीज में होता है। तो इसलिए मैं यहाँ मजा देने के लिए पढ़ा ही नहीं रहा हूँ, और आप भी मजा लेने के लिए नहीं पढ़ रहे हो। तो इसलिए डाउट पूछो, लेकिन ऐसे तो पूछो जिससे ये तो लगे कि हाँ बच्चे ने मेहनत की है। अब डाउट पूछ रहे हैं कि सर जी व्यंजन के कितने भेद होते हैं, सर जी तीन होते हैं कि पांच होते हैं, सर जी मनोज में कितने वर्ण हैं। एक और शब्द आया था, कौन सा पूछा था, किसी ने अपने नाम में ही पूछा था, शंकर था, पता नहीं क्या था, शरद में कितने वर्ण हैं बताओ, ये कोई कमाल हो गया? मतलब ये सारा बताया, वर्ण विन्यास वर्ण विच्छेद के दौरान डिफिकल्ट से डिफिकल्ट शब्द लिए थे हमने, सारी चीज बताई थी आपको और अच्छी तरह बताई थी, ऐसे भी नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी अगर ये छोटे छोटे डाउट अभी भी है, देखो महेश पूछ रहा है सर व्यंजन में डाउट है, बना रहो इसको, डाउट को बनाए रखो बेटी, ठीक है, 2024 तक काम आएगा आपको, ठीक है। और मैंने टॉपिक कराया, क्वेश्चंस कराए, तब भी नहीं समझ में आते आपके, तो वो समझना नहीं चाहते हो, उसका दिक्कत यही है। भारतीय है ना, भारतीयों की पहचान ही यही है कि हम विद्वान लेखक साहित्यकार बनते हैं, अदरवाइज डाउट होने का सवाल ही नहीं है। क्योंकि आपको छोड़ के मैं किसी को भी इस बैच में करीब करीब बत्तीस सौ बच्चे हैं, ठीक है, और बत्तीस सौ में से किसी एक बच्चे को व्यंजन में डाउट हो रहा है, बाकी को नहीं हो रहा है, इसका मतलब आप 2024 की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। आगे बढ़ो। अब आधे व्यंजन, फिर कहोगे sir sorry sir sorry sorry, क्या जब 20 बार चीजें बता दी और उसके बावजूद भी समझ में नहीं आए, तो इसका मतलब आईक्यू लेवल कम है। तत्सम शब्दों के पहचाने की ट्रिक क्या थे आधे व्यंजन वाले। अब ये कहोगे सर ये आधे व्यंजन कौन से होते हैं, मैं लिख ही देता हूं। आधे व्यंजन का दूसरा नाम होता है शुद्ध व्यंजन, और इनका एक और तीसरा नाम होता है, और वो क्या होता है, स्वर रहित व्यंजन। क्योंकि अब तो मुझे मात्रा भी सिखानी पड़ेगी, ठीक है। स्वर रहित व्यंजन कहे या शुद्ध व्यंजन कहे या आधे व्यंजन कहे। अब इसमें भी आधे व्यंजन कौन कौन से हैं ये देखो।
इसमें आधा है गए ऊपर वाला, और आप में से बहुत सारे अभी भी कह रहे होंगे समझाने के बाद, मैं सारे टॉपिक ना सीक्वेंस में पढ़ाता हूँ। और सारे टॉपिक सीक्वेंस में पढ़ाने के बाद में तब मैं चीज़ों को बताता हूँ कि आखिरकार जो चीज़ें पढ़ाई गई, उसका यहाँ प्रयोग कैसे करोगे। ऊपर वाला आधा है और ये नीचे वाला पूरा, और ये नीचे वाला पूरा कौन सा है? ये वाला री। क्लियर? कभी आप इसको आधा, इसमें आधा गए है, इसमें यहाँ आधा क्या है? के है, और ये किससे मिलके बना है? से से मिलके, तो इसमें आधा के हुआ। इसके बाद प्यारे बच्चों हमारा काम इसी से हो गया। इसमें भी ये आधा तय है और ये क्या है? रे है, तो ये भी यहाँ पे क्या हुआ हमारा, जो ये बना है ये भी एक आधे वर्ण से मिलके बना है, और ये जो बना है वो भी आधे। नृत्य में नए आधा है और तय आधा है, अग्नि में गे आधा है, करण में रे आधा है, अत्यधिक में तय आधा है। अब ये जब इनमें आधा व्यंजन का प्रयोग हुआ, ये सारे के सारे तत्सम कहलाए, क्योंकि दुनिया के 99.2 परसेंट शब्द जिनमें आधा व्यंजन होता है वो प्यारे बच्चों अपने आप में तत्सम कहलाते हैं। अब मैं 100 परसेंट क्यों नहीं लिखा? वो इसलिए नहीं लिखा कि हल्दी में और सुंदर में दोनों में आधा है, लेकिन ये दोनों के दोनों तद्भव शब्द है। क्या है? तद्भव। अब ये प्यारे बच्चों इसका जो तत्सम शब्द होगा वो इतना खतरनाक भयंकर है कि आप में से पहली बार ही सुना होगा। हरिद्री का, हरिद्री का क्या होता है? हल्दी को बोलते हैं संस्कृत में तत्सम शब्दों में, और इसको क्या बोलते हैं? सौंदर्य बोलते हैं। तो ये सौंदर्य से तो आया सुंदर, हरिद्रिका से आया हल्दी। तो संस्कृत के शब्द अपने आप में थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, जटिल होते हैं, उलझन भरे होते हैं, ठीक है। उनका हम आज के टाइम में कम ही प्रयोग करते हैं। तो जैसे हम गरीब का प्रयोग रोज कर लेते हैं, निर्धन का प्रयोग कभी कभी करते हैं। ये अपने आप में दोनों तत्सम कहलाए, ये कहलाए तद्भव। और मैंने कंडीशन बनाई कि आधे व्यंजन वाले जो शब्द होते हैं वो क्या कहलाते हैं? अपने आप में तत्सम कहलाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं, जैसे यहाँ आधा ले है, यहाँ आधा से, पॉइंट आठ में कुछ ऐसे भी शब्द हैं जिनमें आधा व्यंजन का प्रयोग होता है, लेकिन वे तत्सम ना होके तद्भव रहते हैं। और वे कौन कौन से शब्द हैं, वो कितने शब्द हैं, वो जब हम प्रैक्टिस करते हैं क्वेश्चंस की, वो अपने आप सारे शब्द आ जाते हैं। क्लियर? अब इसको आप तद्भव क्यों मानोगे? क्योंकि ये सरल है, सुगम है ना, तो इसको उच्चारण करने में कोई दिक्कत और ना इसको लिखने में कोई दिक्कत। और जिसको बोलने में और लिखने में कोई दिक्कत महसूस ना हो और आपको उसकी वर्तनी पता हो, वो तद्भव ही होगा। क्योंकि तत्सम के शब्द लिखने और बोलने में जटिलता पैदा करते हैं, उलझन पैदा करते हैं। तो यानी कि इस तरह से सुंदर और हल्दी जैसे शब्दों को छोड़ के, गिने चुने शब्दों को छोड़ के, बाकी जिनमें भी आधा व्यंजन आएगा अर्थात स्वर रहित व्यंजन का प्रयोग होगा या शुद्ध व्यंजन का प्रयोग होगा, वो क्या कहलाएँगे? तत्सम शब्द कहलाएँगे। ऐसे ही क्या है संयुक्त व्यंजन वाले, संयुक्त व्यंजन वो पाँच वहाँ लिखे हैं, होते चार ही है, जब संख्या पूछेगा कितने होते हैं संख्या संयुक्त व्यंजन की चार, क्योंकि पांचवें को हम काउंट नहीं करते, क्योंकि पांचवें को हम इस रूप में लिख रहे हैं, और ये मैं वर्णमाला में बता चुका हूँ। और जो वर्णमाला समझ चुका है कंटिन्यू जिसने क्लास अटेंड की है, उसको ज़िंदगी में कभी कोई डाउट हो ही नहीं सकता। ना आगे पढ़ने वाले टॉपिक में होगा और ना वर्णमाला में होगा। और जिसको अभी भी डाउट है, प्यारे बच्चों, आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, आप उस क्लास को एक बार नहीं, दो बार सुनो। क्योंकि कुछ बच्चों का ना बैकग्राउंड हिंदी नहीं है। और जिनका बैकग्राउंड हिंदी नहीं है ना, वो जो किताब में चीज़ें लिखी होती है, वो उनके लिए ब्रह्मा के शब्द है। टीचर कुछ भी कहे, वो एक अदनी सी बात है। टीचर का मतलब क्या है? छोटी बात है। तो आपको ये ध्यान रखना है, लेकिन किताब में जिसने लिख दिया, वो ब्रह्मा था, वो देवता था। ठीक है? वो धरती पे आया था कुछ टाइम के लिए और किताब लिख के चला गया, या वो धरती पे रह गया लेकिन आपको दिखाई नहीं देता है। तो किताब में जो लिखा है, वो सही है। टीचर जो बताए, उस पर डाउट है। ठीक है, और वो जब तक दिमाग में से वो फोबिया नहीं निकलेगा कि किताब में ढाई सौ गलती आम बात है, ठीक है तो तब तक वो फोबिया नहीं निकलेगा, तब तक आप किसी टीचर से समझ ही नहीं सकते चीज़ों को। ठीक है, क्योंकि वो एक्सपर्ट को ही पता होता है कि गलती कहाँ है। जब काउंट करेंगे चार, कुल का प्रयोग होता है प्यारे बच्चों पाँच का। अब इनसे मैं कुछ शब्द बना लेता हूँ और उन शब्द के आधार पे हम पहचान लेंगे कि ये तत्सम है या तद्भव है। एक शब्द आ गया क्षत्रिय, क्लियर। एक शब्द आ गया छात्र, एक शब्द आ गया विज्ञान, श्रीमान, विद्यालय। अब ये सारे के सारे तत्सम कहलाएँगे। क्यों कहलाएँगे तत्सम सारे के सारे? क्योंकि इनमें संयुक्त व्यंजन का प्रयोग हुआ है। इसमें संयुक्त ये है, इसमें संयुक्त ये है, इसमें संयुक्त ये, इसमें संयुक्त व्यंजन ये है, इसमें संयुक्त व्यंजन ये है और इसमें ये। इन पाँच वर्णों का जहाँ भी प्रयोग होगा, दुनिया का कोई भी शब्द हो, सारे के सारे तत्सम कहलाएँगे। क्लियर? तो यहाँ आपको दिमाग नहीं लगाना है कि वो किताब में नहीं होते पचास साठ शब्द। अच्छा, ये यहाँ अग्नि, अग्नि को आग कहते हैं, सूर्य को सूरज कहते हैं, और इसको ये कहते हैं और इसको ये कहते हैं। वो पचास साठ शब्द रट लिए, पढ़ लिए और वो हो गया आपका तत्सम और तद्भव पूरा। किसी भी किताब में, किसी भी यूट्यूब चैनल पे, किसी भी टीचर ने आज तक तत्सम और तद्भव के बारे में कोई डेफिनेशन, कोई कंडीशन, कोई स्टेटमेंट नहीं दी। लेकिन मैं यहाँ दूँगा पंद्रह पंद्रह स्टेटमेंट। तो इसीलिए बार बार कह रहा हूँ, जो मैं हिंदी पढ़ाता हूँ अपने आप में कंप्लीट है। आपको किसी किताब का और दाएँ बाएँ माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर आप सीक्वेंस में चीजों को पढ़ोगे जो जिंदगी में हिंदी से हमेशा के हमेशा के लिए फ्री हो जाओगे, रिवीजन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन दिक्कत तो ये है ना, किताब ब्राह्मण ने लिखी है, टीचर इतना सा है, छोटा सा है, पतला है, दुबला बला, हमारे जैसा पता नहीं उसकी नौकरी है कि नहीं है।
ठीक है? दिक्कत तो ये है कि टीचर का ऑब्जर्वेशन पहले होने लगता है। कैरियर will pay पहली तो बात प्यारे बच्चों, जितने भी टीचर होते हैं ना, वो गधे घोड़े नहीं है। जैसे और जगह है, गधे घोड़े में कुछ अंतर समझ में नहीं आ रहा है कि ये गधा है, घोड़ा है। सब टीचर बन गए हैं आज के डेट में। कैरियर will pay जितने सारे टीचर हैं, वो ऑलरेडी कम से कम छह छह पाँच पाँच सिलेक्शन ले चुके हैं, जिनके बारे में आप सोचने लगे हो ना, वे सिलेक्शन ले गए, उन्होंने छोड़ दिए। ठीक है, नौकरी करके छोड़ दिए। और दूसरे मैच्योर टीचर मिलेंगे आपको सारे। ठीक है, बेफालतू की नोटंकी करने वाले नहीं, रिज़ल्ट ओरिएंटेड टीचर मिलेंगे आपको। ठीक है, अगर आप उसको टाइम दे दिए टीचर को, एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीना, समझ लो उस सब्जेक्ट को ज़िंदगी में कहीं दोबारा रिवीजन करने की, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो कब, जब पेशेंस रखोगे, जब भरोसा करोगे तब। लेकिन पेशेंस तो है ही नहीं। पेशेंस तो ये है कि हम तो सर्च करें, सर अनुसंधान करें, नौकरी नहीं लगी फोर्थ क्लास के अनुसंधान करोगे आप। ठीक है, सर जी हमने अनुसंधान किया था किताबों से, हमने जो है रिसर्च की थी, हमने एक टीचर ने बताया था सर जी हमको, वो तो ऐसा कह रहे थे। अब इस चीजों का हम कभी आंसर नहीं देते। मैं सोचता हूं कि इनको अनुसंधान ही करने दो, ठीक है, इनको रिसर्च ही करने दो, ठीक है, इसलिए हम बताते ही नहीं है सही रास्ते। ऐसे बहुत सारे व्हाट्सएप पे भी आप लोगों के मैसेज आते हैं, आप लोग कॉल करके भी पूछते हो। अब मैं ये सोचता हूँ कि जब तक बच्चे को समय के आधार पे ठेस नहीं लगेगी ना, तब तक उसको लाइन पे लाया नहीं जा सकता। घर में ऐसे कई मेंबर होते हैं जिनको आप समझाना चाहते हो लेकिन समझते ही नहीं है। उसका इलाज एक ही है कि समय समझाएगा उसको, ठीक है, उससे ज्यादा वो नहीं करना। ऐसे ही हम भी करते हैं कुछ बच्चों के साथ, जिसको हम पढ़ा के नहीं समझा सकते उस पर हम समय पे छोड़ देते हैं कि इसको समय समझाएगा, इसको कोई फायदा नहीं। तो इसीलिए थोड़ा सा आप उन चीजों को समझो बेटे। यहाँ जो चीजें हैं ना, अब जब हमारा गला काम नहीं करेगा, ये चीजें जो हम अभी यहाँ लिख रहे किताबों में आएगी, उस समय आप फिर भगवान का दर्जा दे दोगे उनको, भाई किताबों में लिख दिया ये तो इसका मतलब ब्रह्मा की। अरे दस साल बाद, पांच साल बाद चीजें बदल जाती है, ठीक है। और कोई भी किताब ऐसी नहीं है जो टीचर खुद ही लिखता हो, खुद ही डायरेक्शन हो, खुद ही फिल्म करता हो। अरे डायरेक्टर अलग होता है, हीरो अलग है, हीरोइन अलग है, और उनको कोई प्यारे बच्चों वीडियो बनाने वाले लोग अलग हैं। अब किताबें भी हम लिखेंगे, आधी गलती तो वो हमारा टाइपिस्ट ही कर देगा, ठीक है। कुछ जो पब्लिकेशन होगा, कुछ वहां प्रिंटिंग में दाएं बाएं हो जाएगी थोड़ी बहुत कुछ चीजें। उसके बाद में प्यारे बच्चों कुछ चीजें हमसे हो जाती है जब हम लिखने बैठते हैं। तो हर किताब में ढाई सौ तीन सौ गलतियां हैं, लेकिन कौन बताएगा जो उस चीज का एक्सपर्ट है, वही तो बताएगा, आपको थोड़ा ही पता चलेगा, आपके लिए तो सारी चीजें वही है। तो यहां आपको ये ध्यान रखना है। दूसरी कंडीशन क्या है, संयुक्त व्यंजन वाले शब्द। अब ये सारे के सारे क्या कहलाए, तत्सम शब्द कहलाए। आगे बढ़ते हैं तीसरी कंडीशन पे। तीसरा क्या है, विसर्ग चिन्ह वाले समस्त शब्द। अब कहीं विसर्ग चिन्ह लगा है, विसर्ग चिन्ह कौन सा होता है ये, और ये चीजें मैं पढ़ा चुका हूं जिसका मैं आज इंप्लीमेंट करना सिखा रहा हूं आपको। अब यहां पे शब्द आ गया प्रातः काल पुनः आगमन, अतः एवं पराय और दुख, ये सारे के सारे तत्सम कहलाएँगे। क्यों कहलाएँगे? क्योंकि इनमें विसर्ग चिन्ह लगा है। हम बता रहे हैं बार बार कि जहाँ विसर्ग चिन्ह होता है ना, वो संस्कृत में प्रयोग होता है। और संस्कृत के सारे के सारे शब्द जो हैं, वो क्या कहलाते हैं? तत्सम कहलाते हैं। इस चिन्ह को विसर्ग चिन्ह पिछली क्लास में बताया गया था, इसीलिए आज तत्सम भी पढ़ा रहे हैं, क्योंकि पीछे जो भी पढ़ाया गया उसको यूज़ करना सिखा रहे हैं। सारे के सारे शब्द, चाहे वो अकेला प्रातः हो या पुनः हो या अतः हो या अतः एवं हो, सारे तत्सम कहलाएँगे, अर्थात संस्कृत के शब्द कहलाएँगे। इसके बाद फोर्थ कंडीशन देखो, अनुस्वार चिन्ह वाले, अनुस्वार चिन्ह वाले समस्त शब्द। अब अनुस्वार चिन्ह कौन सा होता है ये? अभी हम यहाँ प्रयोग कर रहे हैं, एक हमने शब्द प्रयोग कर दिया स्वयं, इसके बाद संसार, संस्कार, संस्कृति, संविधान, संजय, संख्या, अंक, अंकित, मयंक, एनीथिंग, और भी बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। तो यहाँ ऊपर क्या लगा हुआ है इन सब में? ये जो चिन्ह लगा हुआ है ना, ये वाला जो चिन्ह है, ये जो चिन्ह है, ये वाला, ये ये ऊपर जो बिंदी लगी हुई है, ये कहलाता है अनुस्वर चिन्ह, जो कि पाँच अनुनासिक वर्णों के स्थान पे आती है। और जहाँ भी ये चिन्ह लगा मिलेगा आपको ऊपर बिंदी, वो तत्सम कहलाएगा। और ये ज़रूरी नहीं आप इसी से पहचानो। अरे दूसरी भी तो कंडीशन है, इसमें यहाँ आधा से है, आधे व्यंजन का प्रयोग, इसमें आधा व्यंजन, इसमें आधा व्यंजन है, ठीक है, इसमें आधा व्यंजन है, आप उसी से पहचान लो, ऊपर पहले वाली कंडीशन अप्लाई कर लो अगर ये पूछता है। और बाकी में सम उपसर्ग लगा हुआ है, और सम उपसर्ग का प्रयोग संस्कृत में होता है क्योंकि संस्कृत का उपसर्ग है और वो आपको पढ़ा चुके हैं। जब उपसर्ग संस्कृत का होगा शब्द भी संस्कृत का ही बनाएगा, और संस्कृत के सारे शब्द अभी आपको बता रहे थे तत्सम कहलाते हैं, क्योंकि ये संस्कृत से उत्पन्न होते हैं तत्सम सारे शब्द। और ये ज़रूरी नहीं है इन्हीं में, एनीथिंग बहुत सारे शब्द है, संहार है, संशय है। अब मान के चलो मैं आपसे पूछने लगा कि श्वेत शब्द बताइए क्या है, एक तो मैंने ये पूछ लिया, और दूसरा पूछ लिया मैंने संशय, और एक मैंने पूछ लिया प्रत्याहार। कैसे पहचानोगे आप इनको?
आप ये कहोगे, सर जी आप बता रहे थे अभी कि जहाँ विसर्ग लगा होता है तत्सम, जहाँ अनुस्वार लगा होता है तत्सम, और जहाँ आधा व्यंजन होता है तो तत्सम, यही तो पहचानोगे या और कोई तरीका है आपके पास पहचान? तीनों के तीनों तत्सम है, क्योंकि आपको कंडीशन बताई गई। अब ज़रूरी थोड़ा ही है कि जो मैंने यहाँ शब्द लिखे वही, अरे मैं दुनिया के सारे शब्दों की बात कर रहा हूँ, और उसमें 99.2 अब जैसे महेश जैसा है, एक दो बच्चा और है, उन्हें विद्वान बनना है 2024 में भर्ती होना है, और वो लाएँगे कल ढूंढ के मेरे पास चार शब्द, पाँच शब्द लाएँगे बड़ी मेहनत करके। सर जी हमने अनुसंधान किया था, खोज की थी, रिसर्च की थी, देखो इसमें आधा व्यंजन है लेकिन तत्सम नहीं है। लेकिन हमने भी तो बताया कि हल्दी और सुंदर तत्सम नहीं है, उनमें भी तो आधा व्यंजन है, ठीक है। तो इसीलिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे अब देखो संदीप पूछ रहा है, सर तुरंत बताइए क्या। अरे जब तुरंत में आधा व्यंजन है तो स्वाभाविक बात है तत्सम शब्द है, क्योंकि जो जो अपने आप में सरल है, सुगम है, तुरंत का प्रयोग आप कहाँ करते हो? हिंदी में करते हो। किंतु है, तुरंत है, लेकिन लेकिन जो शब्द है वो हिंदी का है। तो किंतु लेकिन बल्कि जो है ये प्यारे बच्चों अपने आप में संस्कृत के शब्द है और ये अव्यय है, ठीक है, ऋषि में पढ़ेंगे इसके साथ साथ हम। लेकिन जो शब्द है ये भी तो हम इसी सेंस में प्रयोग करते हैं, तुरंत किंतु बल्कि के अर्थ में। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि इसमें क्या लगा है विसर्ग, इसमें क्या लगा है। दिक्कत आप लोगों के साथ क्या है, जो पहले से चीजें पढ़ी हुई है ना, उसे आप छोड़ना नहीं चाहते, और इसीलिए जो बढ़िया टीचर है ना वो आपको ज्यादा सौ परसेंट चीजें सिखा भी नहीं पाता। और लेकिन जो बच्चे पहले वाली चीजों को साइड में रख के नई तरीके से चीज सीखते हैं सीक्वेंस में, उनको हंड्रेड परसेंट चीज समझ में आती है। आपको एक छोटी सी घटना बताता हूँ। विरजानंद प्यारे बच्चों, दयानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती के गुरु थे और रामकृष्ण परमहंस विवेकानंद के गुरु थे। उन दोनों के एक सेम घटना घटी अलग अलग इलाके में, ठीक है। वो तो उत्तराखंड में थे विरजानंद जी, और प्यारे बच्चों फिर गुजरात के में भी वो रहे, और रामकृष्ण परमहंस बंगाल में थे। लेकिन अलग अलग टाइम पे अलग अलग घटना दोनों के साथ ये घटी कि दोनों गुरु ने जब उनके पास ये दोनों पहुँचे थे, ये अनेक गुरुओं से मिले थे, अनेक गुरुओं के पास इन्होंने विद्या ग्रहण करने की कोशिश की, लेकिन इनको मजा नहीं आया। जब मजा नहीं आया इन्होंने छोड़ के ये पहुँच गए, स्वामी दयानंद तो पहुँच गए अलग समय में विरजानंद के पास, और विवेकानंद जी पहुँच गए रामकृष्ण परमहंस के पास। और दोनों में एक सेम घटना ये घटी कि दोनों ने ये कहा था कि जो आप सीख के आए हो ना, या जो भी आपके पास है, आप उसको नदी में फेंक के आओ। अब वो चीज पॉसिबल थी नहीं भाई, ज्ञान है दिमाग में, उसको नदी में थोड़ा ही फेंका जा सकता है या नदी में थोड़ा ही बहा जा सकता है। और वो जाए बार बार नदी के पास और फिर आ जाए लौट के, जी नदी के पास गया था लेकिन वो फेंक के नहीं आया, नदी के पास गया, उस बात को समझ नहीं आए कि ये कहना क्या चाहते। दोनों ने ये कहने की कोशिश की कि जो आपके पास ऑलरेडी नॉलेज है उसको आप कहीं ना कहीं प्यारे बच्चों साइड में रखो, ठीक है। त्वरित शीघ्र के लिए प्रयोग होता है। कहाँ बात कर रहे हो बेटे? तुरंत त्वरित शब्द अपने आप में अलग शब्द है, तुरंत शब्द अलग शब्द है, ठीक है। तो यहाँ उन्होंने कहने की कोशिश ये की कि जो ऑलरेडी आपके पास नॉलेज है, जो अनुभव है, जो ज्ञान है, उसको आप साइड में रख दो, उसको आप कुछ समय के लिए भूल जाओ, उसको आप अपने घर पे रख के आओ और जो भी हम बताएँगे उसको आप नए तरीके से सीखो। तो इसी वजह से उन्होंने वो बात मान ली, विवेकानंद ने भी और दयानंद ने भी। इसीलिए अपने समय के सबसे बड़े विद्वान और अपने समय में सबसे बड़े वक्ता, इस भारत के नहीं है वर्ल्ड के, वो दोनों हुए हैं सबसे बड़े वक्ता। एक छत्र राज था दयानंद का भी, जितने भी राजा हुआ करते थे सारे सम्मान करते थे, और ऐसे विवेकानंद का था। तो कहने का मतलब ये, जब तक हमारे पास ना बिना सीक्वेंस के नॉलेज है, वो हमें कहीं ना कहीं सीखने के लिए थोड़ा बैरियर खड़ा करती है बार बार। और जब वो बैरियर हमारे हट जाते हैं और हम सीक्वेंस में चीजों को सीखने लगे, तो वो पुरानी जो चीज हमारी सीखी हुई है उसी का इंप्लीमेंट करके हम अपनी बहुत अच्छी चीजें नहीं सीख लेते हैं। ये क्या हुए हमारे चार पॉइंट हुए। सारी कंडीशन आ जाएगी आपके सामने, बस आप तब तक ये टॉपिक पूरा नहीं होता तब तक चुपचाप चीजों को समझते रहो और पढ़ते रहो। चार पॉइंट। पांचवा पॉइंट देखो क्या है, हलंत वाले शब्द। हलंत ये वाला चिन्ह होता है, और हलंत में क्या होगा, जैसे पाठ्य शब्द है, अभी एक बच्चा तुरंत का प्रयोग कर रहा है, ठीक है, उसके लिए वरन शब्द भी आता है। मिट्टी है, विद्या, गद्य, पद्य, विद्वान, एनीथिंग। हम बहुत सारे शब्दों का प्रयोग इस रूप में करते हैं। अब कुछ वर्णों को तो आधा हम लिख लेते हैं दूसरे रूप में, जैसे ये कै है, इस आधे कै को हम इस रूप में भी लिखते हैं, इसमें भी लिखते हैं, इसमें भी। क्लियर? तो यानी कि दोनों आधे व्यंजन है, शुद्ध व्यंजन है। लेकिन जैसे फॉर एग्जाम्पल दे आ गया, या ठे आ गया, या टे आ गया, या डे आ गया, या ढे आ गया, इनको आधे रूप में लिखना है। आपके पास कोई तरीका है इनको आधे में लिखने का? जैसे कै को हमने इस रूप में लिख लिया था आधा, क्या इनको आप इस रूप में लिख सकते हो जैसे हमने कै को लिखा? कोई तरीका ही नहीं है हमारे पास। एक तरीका है और वो क्या है, हम हलंत देंगे।
और ये आपको विराम चिन्ह में बता भी चुके हैं कि हलंत या आड़ी तिरछी रेखा हो, इसका मतलब है आधे व्यंजन। तो यानी कि इन सब में ये आधे व्यंजन है, या आप ये कहो कि ये आधा है, इसमें भी ये आधा है, इसमें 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 ये आधा है। तो जब ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कि आधे व्यंजन वाले सारे सब तत्सम होते हैं, और वो भी 99.2 परसेंट, तो वो तत्सम कहलाए। या फिर आप ये कहो सर जी सब में हलंत लगा हुआ है, और जब हलंत लगा हुआ है तो प्यारे बच्चों ये क्या कहलाएँगे? तत्सम। अब इसी को आप कैसे लिखोगे? यहाँ विद्या को आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसी को गद्य को हम ऐसे भी प्रयोग करते हैं, इसी पद्य को हम ऐसे भी प्रयोग करते हैं, और इसी प्यारे बच्चों विद्वान को हम ऐसे भी प्रयोग करते हैं। क्लियर? अब ये भी दे दिया और ये भी आपसे पूछ रहा है शुद्ध वर्तनी बताओ, शुद्ध शब्द बताओ कौन सा है, तो राइट आंसर वो ऊपर वाले हैं जो ऊपर लिखे हैं, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक में वही लिखने को मिलेगा आपको। तो ये आपको ध्यान रखना है, नोट्स तो मैं खुद ही बना के दे रहा हूं, आपको जरूरत ही नहीं है दीपक, ठीक है। यहाँ सिर्फ और सिर्फ क्या करना होता है ना, आपको चीजों को दिमाग में सेट करना होता है, ठीक है। यहाँ तो क्लास नोट सारे मैं अपलोड करवा चुका हूं, जो मैं चीजें लिख रहा हूं ये ऑलरेडी पहला ऐसा टीचर है जो पढ़ाता है वो पहले दे देता है, ठीक, लेकिन किसी ने खोल के नहीं देखे, बस इकट्ठा करना है, आने दो आने दो आने दो, और आने दो और आने दो, पढ़ना किसी को नहीं है। यही सारी चीज मैं क्लास नोट्स के रूप में जो भी मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं और जो भी मैं कंडीशन बता रहा हूं, सारी ऑलरेडी क्लास नोट्स के रूप में लिखी हुई आपके पास जा चुकी है। और कम से कम हजार तत्सम और तद्भव शब्द आपको जो मेरे प्रिंट्स नोट्स है, जो बुकलेट है, उसमें ऑलरेडी जा चुके हैं। वहां अलग चीज है, क्लास नोट्स में अलग चीज है, यहाँ जो मैं प्यारे बच्चों सारी चीजों को क्लियर करता हूँ वो अलग चीज है। और जिसने इस तीन फ्रंट पे काम कर लिया उसको नोट्स बनाने की जरूरत क्या है? नोट्स बने हुए रहेंगे घर, बनाओ जरूर आप, अच्छी बात है, लेकिन नोट्स बनाना आपका सेकेंडरी चीज है। फर्स्ट है कि आप अगर लाइव हो या बाद में वीडियो सुनते हो तो सारी चीजें कैच करने की कोशिश करो दिमाग में, क्योंकि यहां भी दुनिया भर के फोल्डर खाली पड़े हुए हैं, इसकी भी मेमोरी कभी जबरदस्त है, इसमें भी डाला करो कुछ। जब हम नोट्स बनाते हैं ना, जब फर्स्ट प्रायोरिटी में नोट्स रह जाता है तो फिर उनको पढ़ोगे कब आप? इतना समय थोड़ा ही आपके पास होता है स्टूडेंट लाइफ में। बहुत सारे आपको पेपरों की तैयारी करनी होती है, बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, घर की कोई जिम्मेदारी भी आप लोगों के पास होती है, अपने प्रति भी जवाबदेही होती है, ठीक है। यही वो उम्र है, शादी ब्याह के लिए भी तैयार रहना है, स्वास्थ्य पे भी ध्यान देना है, कंघी वंगी तीन से चार बार करनी होती है पूरे दिन में, ठीक है। तो इतने ज्यादा बिजी आप लोग रहते हो तो कहाँ टाइम मिलेगा आपको नोट्स बनाने का? तो यहाँ कोशिश करो, ये नोट्स ही तो है ये, और क्या है। अरे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ और कंडीशन बता रहा हूँ, फिर उसको क्लियर कर रहा हूँ। लेकिन अगर टाइम है तो अच्छी बात है, बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए यहाँ ये सारे के सारे क्या कहलाए अपने आप में, तत्सम, ठीक है, शब्द, क्योंकि हलंत वाले शब्द क्या कहलाए, तत्सम कहलाए। इसके बाद में नेक्स्ट कंडीशन पढ़ते हैं।
संधि वाले संधि वाले शब्द क्या क्या लाएँगे? तत्सम। अब मान के चलो कोई भी शब्द आ जाए, यहाँ आपने बहुत सारे शब्द पढ़े थे, ठीक है? जैसे आपने पढ़ा भावार्थ, आपने पढ़ा दयानंद, आपने पढ़ा दीपावली, क्लियर? आपने अभी ऊपर भी पढ़ा था कुछ देर पहले विद्यालय, आपने पढ़ा गजेंद्र, आपने पढ़ा धर्मेंद्र, एनीथिंग, इन सब में संधि है, ठीक है? तो यहाँ भाव और अर्थ करोगे, दया आनंद करोगे, दीपावली करोगे, विद्या और आल्य करेंगे, तो ये यहाँ अपने आप में गुण संधि है, ये सारे दीर्घ संधि के उदाहरण है। तो जितनी भी मैंने संधि पढ़ाई, जितने भी एग्ज़ाम्पल दिए, वे सारे के सारे एग्ज़ाम्पल तत्सम है, अर्थात संस्कृत के हैं। क्योंकि संधि होती है दो पुराने शब्दों के बीच में और उनके दो निकटवर्ती वर्णों के द्वारा। तो दो पुराने शब्दों के जो दो निकटवर्ती वर्णों के बीच में संधि हो रही है, तो वे दो पुराने शब्द किस भाषा के होंगे? संस्कृत के। और जब संस्कृत के दो पुराने शब्द होंगे, उनसे बनने वाला नया शब्द किसका होगा? उर्दू का या पंजाबी का, संस्कृत का ही रहेगा। जब पुराने शब्द संस्कृत के हैं तो उससे बनने वाला नया शब्द भी संस्कृत का है। और जब नया शब्द प्यारे बच्चों संस्कृत का है तो वो तत्सम कहलाया। तो यहाँ पे ये सारे के सारे शब्द, और ये ज़रूरी नहीं आप यही कंडीशन लगाओ कि इनमें संधि है इसलिए तत्सम है। अरे इन पे आप दूसरी कंडीशन भी तो लगा सकते हैं जो पहले बताई। यहाँ पे ये आधा व्यंजन है, यहाँ पे ये आधा व्यंजन है, यहाँ दीप और आवली अपने आप में दीप भी और आवली भी शब्द तत्सम है, संधि भी हो रही है। यहाँ पे ये संयुक्त व्यंजन है, यहाँ ये आधा व्यंजन है, नया आधा है, दया आधा है, यहाँ ये रे आधा है, नया आधा है। तो पहले वाली कंडीशन भी तो अप्लाई कर सकते हो। अब रमेश आ गया, सुरेश आ गया, महेश आ गया या गणेश आ गया, सब में संधि है, गुण संधि है, परोपकार है, अरुणोदय है, महोत्सव आ गया, सब में गुण संधि है, नयन है, चयन है, पावक है, पवन है, सब में प्यारे बच्चों संधि है। तो संधि के जितने भी एग्ज़ाम्पल हैं वो सारे के सारे तत्सम है। क्लियर? चाहे वो व्यंजन संधि हो, चाहे वो विसर्ग संधि का एग्ज़ाम्पल हो, या स्वर संधि के पाँच भेदों का एग्ज़ाम्पल हो। और मैं सारी चीज़ क्यों पढ़ा रहा हूँ आज ये सीक्वेंस में? दिक्कत आप लोगों के साथ यही थे, तत्सम कहीं पढ़ रहे हैं, संधि कहीं, उपसर्ग प्रत्यय कहीं पढ़ रहे हैं। मैंने पहले वर्णमाला पढ़ाई, फिर आपको संधि पढ़ाई, फिर उपसर्ग और प्रत्यय पढ़ाई, फिर विराम चिन्ह पढ़ाई। और आज कौन सी चीज़ मैं अलग पढ़ा रहा हूँ, वही तो पढ़ा रहा हूँ जो पहले पढ़ा चुका हूँ, उनका आज इंप्लीमेंट करना सिखा रहा हूँ कि आप कहाँ कहाँ प्रयोग कर सकते हो और चीजों को अपनी आसान बना सकते हो। चलो जी, तो यहाँ क्या है, समास संस्कृत के उपसर्ग से बने शब्द। अब संस्कृत में कितने उपसर्ग बताए थे आपको? 22 उपसर्ग। अगर संस्कृत के 22 में से कोई उपसर्ग लगाए वो संस्कृत का बनेगा। जैसे शब्द आ गया, शब्द आ गया आमरण, यहाँ शब्द आ गया निरपराध या निर्विरोध, दुर्दशा, दुष्परिणाम या दुष्चरित। एनीथिंग और भी बहुत सारे हो सकते हैं। अपमान, अत्याचार, अध्यक्ष, प्रत्युत्तर, उपवन, पराक्रम, पर्यावरण, सुपुत्र, कुपुत्र, आदि आदि बहुत सारे शब्द बन सकते हैं। तो कैसे करेंगे? अब यहाँ ज़रूरी नहीं है कि आप इस सातवीं कंडीशन पे आओ, इनमें से कुछ शब्दों को आप इस पहली कंडीशन से भी पहचान सकते हो। पहले तो यही लगाओगे ना कि आधे व्यंजन वाले जो शब्द होते हैं वो तत्सम कहलाएँगे। और जब आपका इससे काम ना चले तब आप आओ इधर। अब आमरण में ये अपने आप में आ संस्कृत का उपसर्ग है जो आजीवन में भी लगता है और प्यारे बच्चों आजन्म में भी लगता है। तो जब संस्कृत का उपसर्ग लगा है तो शब्द भी संस्कृत का बनाएगा और संस्कृत के सारे शब्द तत्सम है। यहाँ मरण अपने आप में यह क्रिया किसकी है प्यारे बच्चों? संस्कृत की। और जब वर्ब संस्कृत की है तो शब्द संस्कृत का रहेगा। अब वर्ब हिंदी की है तो शब्द भी हिंदी का बनेगा। अब एक शब्द आ गया प्यारे बच्चों गच्छ, ठीक है, या गच्छति गच्छत गच्छन्ति, तो उसमें गम संस्कृत की क्रिया है। और एक शब्द आ गया जाकर, तो उसमें जा हिंदी की क्रिया है तो हिंदी का शब्द है। और एक आ गया गोइंग, तो उसमें गो संस्कृत इंग्लिश की वर्ब है तो इंग्लिश का शब्द बनाएगा। तो वर्ब जिस भी लैंग्वेज की भाषा की होगी शब्द भी उसी भाषा का बनता है। ऐसे यहाँ निरपराध में अपराध भी और निर अपने आप में क्या है?
संस्कृत का उपसर्ग, जब संस्कृत के उपसर्ग से कोई शब्द बनता है तो वो क्या कहलाएगा? तत्सम। ऐसे यहाँ आधा व्यंजन लगा है, आप इससे भी पहचान सकते हो, या फिर ये कहोगे कि इन दोनों में ये वाला जो निर है, जो विसर्ग का परिवर्तन किसमें होता है? इस वाले विसर्ग का परिवर्तन इस वाले रे में होता है। इसीलिए अपने आप में ये क्या कहलाएगा? ये वाला री और ये जो विसर्ग है किसमें कहलाएगा अपने आप में? ये किसमें प्रयोग होता है? संस्कृत में। इसका किसमें प्रयोग होता है? संस्कृत में। क्योंकि हिंदी में किसका प्रयोग होता है? इस वाले का होता है, आपको बता चुके निडर में केवल और केवल नहीं है, ना उसमें रे है और ना उसमें विसर्ग है। निकम्मे में केवल और केवल नहीं है। इस वाले नी का हिंदी का, इसलिए ये शब्द जो बनेगा हिंदी का बनेगा, क्योंकि जो हिंदी के उपसर्गों से शब्द बनता है वो हिंदी का शब्द बनता है, और जो अंग्रेजी के उपसर्गों से शब्द बनता है वो अंग्रेजी का, और जो उर्दू के उपसर्गों से शब्द बनता है वो उर्दू का बनता है। ऐसे यहाँ इसमें आधा व्यंजन है, आप इससे पहचानो, या ये कहो कि इन तीनों के अंदर प्यारे बच्चों ये वाला उपसर्ग का प्रयोग है, इस वाले विसर्ग का रे में परिवर्तन, इस वाले विसर्ग का स में परिवर्तन, इस वाले विसर्ग का स में परिवर्तन, और चूँकि ये आधा है, यहाँ पे संयुक्त व्यंजन आया है, आप उससे भी बता सकते हो। अगर आपको उपसर्ग के बारे में नहीं पता है कि उपसर्ग क्या होते हैं, हालाँकि हम पढ़ा चुके हैं, इसीलिए आज ये टॉपिक पढ़ा रहे हैं। ऐसे अपमान में प्यारे बच्चों आप संस्कृत का उपसर्ग है, अत्यधिक में अति संस्कृत का उपसर्ग है, इसमें आदत है, अध्यक्ष में अधि संस्कृत का उपसर्ग है, प्रत्युत्तर में प्रति संस्कृत का उपसर्ग है, उपवन में उपसंस्कृत का उपसर्ग है, पराक्रम में परा संस्कृत का उपसर्ग है, क्या इसमें आधा है, वहाँ से भी पहचान सकते हो। पर्यावरण में परि संस्कृत का उपसर्ग है, परि और आवरण, यहाँ आधा व्यंजन है, इससे भी पहचान सकते हो। इसमें संयुक्त व्यंजन है, इससे भी पहचान सकते हो। लेकिन इसमें सुपुत्र जो सु है अपने आप में संस्कृत का उपसर्ग है, इसमें कु संस्कृत का। इन सब में संस्कृत के उपसर्गों का प्रयोग हुआ था। और जब संस्कृत के उपसर्ग से कोई शब्द बनता है, ये सारे के सारे तत्सम है। आप पहली कंडीशन को टाइप करो या इसके बाद प्यारे बच्चों दूसरी कंडीशन को टाइप करो, तो यहाँ पे इन दोनों ही कंडीशनों के आधार पे हम इनको प्रूव कर सकते हैं कि ये तत्सम अर्थात संस्कृत के शब्द है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। आठवां, आठवां क्या है हमारा? संस्कृत के प्रत्यय से बना शब्द क्या कहलाएगा? तत्सम कहलाएगा। संस्कृत के प्रत्यय से बना शब्द, अब जैसे यहाँ शब्द आ गया हमारे पास गत्वा, पूजनीय, विज्ञाय, लिखत। नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं। बुद्धिमान। अजा। अभी प्रत्यय का प्रयोग किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया में होता है, ये आपको बता चुके हैं। अब उन्हीं के द्वारा इस कंडीशन को समझने की कोशिश करो। यहाँ गम संस्कृत की क्रिया है, जिसका मतलब होता है जाना, और कतवा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, और कतवा जो प्रत्यय वो संस्कृत का है। ऐसे यहाँ पूज जो है वो संस्कृत की क्रिया है, और अनियर प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, और अनियर का प्रयोग होता है संस्कृत में। यहाँ भी उपसर्ग है संस्कृत का, ज्ञा क्रिया है जिसका मतलब जानना होता है, और लयप प्रत्यय लगा हुआ है, वो यहाँ लिख लेते हैं। ज्ञा में लयप प्रत्यय का प्रयोग संस्कृत। ऐसे यहाँ लिख संस्कृत की क्रिया होती है और कथ प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। ऐसे यहाँ प्यारे बच्चों मूल जो शब्द है हमारा वैसे बुद्ध है, लेकिन बुद्धि में सानस्य प्रत्यय लग के बुद्धिमान बना है। ऐसे ही अज में टाप संस्कृत का प्रत्यय लग के अजा बना है। अब इस टाप में इसका आशेष बचता है, इसका आ, इस सानस्य का क्या शेष बचता है, मान शेष बचता है, इसीलिए यहाँ इसमें मान आया हुआ है। इसमें प्यारे बच्चों इसका तय शेष बचता है, इसलिए इस लिख में यहाँ तय आ गया। यहाँ रूल ये है, अगर बीच में कोई क्रिया है, पहले उपसर्ग है, तो बाद में प्यारे बच्चों लय प्रत्यय का प्रयोग होता है। यहाँ पे क्लियर हमें दिखाई दे रहा है, ये अनियर है, रे का लोप हो जाता है, अनिय शेष बचता है। और यहाँ पे तुआ, तो यहाँ तुआ, यहाँ पे क्या होता है अनिय, और यहाँ पे क्या होता है यह शेष बचता है, यहाँ तय, वहां मान, वहां। तो डायरेक्ट मूल शब्द में जो यहाँ तुआ आया है ना, वो इस कतुआ प्रत्यय से आया है। ऐसे जो ये अनिय आया है तो वो इस अनियर से आया है। ऐसे यहाँ जो ये आया है, ये आधा और इनका लोप हो गया, यह शेष बच गया। तो यहाँ जो ये प्रत्यय प्रयोग हुए, कौन कौन से प्रत्यय जो मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, देखो कौन से, एक तो ये कर्तवा, एक ये अनियर, एक ये लयप, एक ये कथ, और एक ये सानस्य, और एक ये टाप। इन सब प्रत्ययों का प्रयोग संस्कृत में होता है। और जब प्रत्यय संस्कृत के लगे हैं तो शब्द भी संस्कृत का बनेगा, एक पॉइंट। अब लेकिन मैंने तो आपको संस्कृत के प्रत्यय पढ़ाए नहीं, मैं तो हिंदी के प्रत्यय पढ़ाया हूं। आप कैसे पहचानोगे इनको कि ये प्यारे बच्चों, क्योंकि प्रत्यय किसी न किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया में लगते हैं। अगर प्यारे बच्चों कर्त प्रत्यय का प्रयोग है तो क्रिया में होगा, तदित प्रत्यय का प्रयोग है तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण में होगा, और स्त्री प्रत्यय का प्रयोग हमेशा पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बनाने में होता है। अज अपने आप में क्या था, बकरा, अजा क्या बना दिया, बकरी, तो पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बना।
अब आप क्रिया से पहचानो। अब यहाँ ये देखिए आप, ये यहाँ पे जो क्रिया हम प्रयोग कर रहे हैं, ये जो गम क्रिया है, इसी को तो हिंदी में जा बोलते हैं। तो ये वर्ब किसकी हुई? ये वर्ब संस्कृत की हुई। तो जब वर्ब संस्कृत की है, क्रिया संस्कृत की है तो शब्द भी संस्कृत का बनेगा। आप ये भी तो कह सकते हो। ऐसे यहाँ पूज है, हिंदी में हम किसका प्रयोग करते हैं? पूजा का प्रयोग करते हैं। और पूज का प्रयोग कहाँ होता है? संस्कृत में। वर्ब जो क्रिया है, ये जो वर्ब है, ये जो क्रिया है, धातु है, ये संस्कृत की है, इसलिए शब्द संस्कृत का है। इसको आप या तो इससे पहचान लो, आप उपसर्ग संस्कृत का लगाए, या ज्ञा का मतलब जानना होता है। अब जानने का जो प्रयोग हम करते हैं, वो हिंदी में करते हैं, ज्ञा का प्रयोग संस्कृत में करते हैं, वर्ब है। ऐसे यहाँ लिख, हिंदी में मूल रूप से ये वाला लिख होता है, आप उसमें आधा ख नहीं होता, ये वाला लिख होगा हिंदी में। ऐसे प्यारे बच्चों, यहाँ बुद्धि जो शब्द है, आप खुद प्रयोग कर सकते हो कि बुद्धि तत्सम शब्द है अपने आप में। ऐसे अज का प्रयोग बकरे के रूप में होता है संस्कृत में। तो आप जिनमें प्रत्यय लगा है उनके आधार पे भी पहचान सकते हो ये कौन सा है। इसीलिए हमारी एक कंडीशन है यहाँ पर, जो कि कंडीशन नंबर नाइन है, वो यही है। ठीक है, संस्कृत की क्रिया से बने शब्द, संस्कृत की क्रिया से बने शब्द। और क्रिया को क्या कहते हैं? धातु भी कहते हैं। तो संस्कृत की क्रिया से जो बने शब्द हैं वो भी सारे के सारे क्या कहलाएँगे? तत्सम कहलाएँगे। अब मान के चलो मैंने एक शब्द ले लिया यहाँ पे, पठत शब्द ले लिया। अब ये किससे बना है? इस वाले पढ़ से। इस वाले पढ़ का अर्थ क्या होता है? पढ़ना होता है। क्लियर? अब ये जो पढ़ना है, इसमें कौन सी क्रिया आई है? पढ़। ये है हिंदी की क्रिया, ये संस्कृत की, और इसी को इंग्लिश में बोलते हैं रीड। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर रीड से कोई शब्द बनेगा वो इंग्लिश का बनेगा, और इस वाले पढ़ से बनेगा प्यारे बच्चों, ये जो यहाँ है पढ़, यहाँ पे जो उत्क्षेपित व्यंजन लगा है ये हिंदी से बनेगा, और इस वाले पट से कोई शब्द बनेगा तो वो किसका बनेगा? संस्कृत का बनेगा। ऐसे शब्द यहाँ पे है, शब्द आ गया गच्छति, तो इसमें जो गम है वो अपने आप में किसका है? संस्कृत का। और जा का प्रयोग कहाँ होता है? हिंदी में, और गो का प्रयोग कहाँ होता है? इंग्लिश में। तो जब क्रिया ये लगी हुई है इसमें, तो इस क्रिया से भी आप पहचान सकते हो। तो वर्ब जिसकी होगी शब्द भी उसी का होगा। ऐसे यहाँ हमने एक शब्द ले लिया किरडति, तो इसमें जो ये किरड है ये संस्कृत की वर्ब है, क्योंकि हिंदी में इसको खेल कहते हैं और इंग्लिश में इसको पले कहते हैं। और पले से प्लेयर बनेगा तो इंग्लिश का शब्द बनेगा। अब खेलता खेलती खेलता बनेगा तो हिंदी का बनेगा, और इससे क्रीडती क्रीडत क्रीडंती बनेगा तो संस्कृत का। तो वर्ब जिसकी होगी शब्द भी उसी का होगा। वर्ब इंग्लिश की है तो इंग्लिश का शब्द बनेगा।
और वर्ब हिंदी की है तो हिंदी का शब्द है। अब खेल से खिलाड़ी अगर मैं बनाऊँ तो स्वाभाविक बात है वो हिंदी का शब्द बनेगा, और प्लेयर बनाऊँ तो वो इंग्लिश का बनेगा, क्योंकि प्ले अपने आप में किसकी वर्ब है? इंग्लिश की वर्ब है। तो वर्ब इंग्लिश का है तो प्लेयर भी इंग्लिश का है। खेल हिंदी का क्रिया है तो खिलाड़ी भी हिंदी का शब्द है। ऐसे क्रीड अपने आप में वर्ब किसकी है? संस्कृत की। इसलिए क्रीडती क्रीडत क्रीडंती जो शब्द बनेगा वो किसका बनेगा? तत्सम बनेगा, संस्कृत का बनेगा। तो ये कितनी कंडीशन हो गई हमारी? नो कंडीशन हो गई। इसके अलावा छह कंडीशन और है तत्सम शब्दों को पहचानने की। और आज मैंने अलग कुछ नहीं पढ़ाया। जो मैं आपको संधि में पढ़ाया था, जो विराम चिन्ह में पढ़ाया था, जो उपसर्ग और प्रत्यय में पढ़ाया था, जो वर्णमाला में पढ़ाया था, उसी के आधार पे मैं आपसे तत्सम शब्दों को पहचानने की ट्रिक बता रहा हूँ। क्योंकि मैंने वर्णमाला का प्रयोग कहाँ पे किया? वर्णमाला का प्रयोग यहाँ किया, आधे व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। फिर मैंने विराम चिन्हों का प्रयोग किया, विसर्ग और अनुस्वार का, हलंत का। फिर मैंने संधि का प्रयोग किया, उपसर्ग और प्रत्यय का किया। तो जो मैं पढ़ा रहा था उसी के आधार पे आपको सिखाया गया कि तत्सम शब्दों को आप कैसे पहचान सकते हो। अगर समझ में आई तो आप ओके कीजिए, अगर समझ में नहीं आया तो दूसरे तरीके से तत्सम शब्दों को समझाऊँगा, क्योंकि ये तरीका आसान है। अगर समझ में आए हैं तत्सम शब्दों को पहचान, और आप करके देखना, आप हंसोगे करते समय, ठीक है। सौ क्वेश्चन करोगे तो 95 सही करोगे। अगर समझ में आया है तो आप बताइए, अगर फिर दूसरा तरीके से मैं कल समझाऊँगा। इसकी छह कंडीशन और बची है, उनको ले लेंगे। और जब पूरे आप पढ़ लोगे तत्सम और तद्भव, प्यारे बच्चों, तब आपको एक भी डाउट नहीं बचेगा। डाउट तब तक है जब तक टॉपिक कंप्लीट नहीं होता है, ठीक है। चलो जी, अब लेते हैं अनुमति, दूसरी क्लास है, टाइम हो चुका है आप लोगों का, ठीक है, बाकी कल कराएँगे। Thank you. Okay, आठवां और नौवां पॉइंट दोबारा बता देंगे, कोई बात नहीं। आठवां नौवां पॉइंट दोबारा, ये प्रत्यय बताए थे आपको, पढ़ा चुके हैं हम, ये संस्कृत में, ठीक है। प्रत्यय के बारे में बताए थे उस समय भी कि संस्कृत में कैसे, हिंदी में कैसे हैं। और नौवां पॉइंट है क्रिया है, ये सब क्या है, संस्कृत में प्रयोग होती है। दोबारा से सुनना मेरी बात को, ठीक है सोनू, एक बार और सुनोगे तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। धन्यवाद, चलो thank you.